आईसे चूतिय टाप आने लोगों के वज़े से एकसेड़न होता बता है सदेनली उसने डारेक्ट में लेंड पे डाल दिया गूट मॉनिं गाइस कैसे आप लोग और वेलकम बाक टू दे चैनल आज हम लोग है जैपूर में और जैपूर से जाना है अमदाबाद तो जाने वाला है तो इसलिए हम लोग जल्दी आठ गए और रेडी हो रहा है टाइम हो रहा है अभी हम लोग सोच रहे थे यहां से ब्रेक्फुर्स्ट ऑडर करने के लिए और यहीं से भी दुहार रहेगा और कुछ नहीं बट बाहर व्यू काफी अच्छा है जैपूर सीटी का मैं आप लोगों को दिखाता हूँ हमलोग यह उटाल में रुके इसका नाम है दो फ्लोरेंस रेजोर्ट काफी अच्छा हो फॉर्टम था और काफी अच्छा रोम भी ता नफरेबल रेट में हम लोगों को मिल गया वसे हम लोग रुके थे एकदमा हॉइवे से बागल में ही सब पाकिंग हो गया है टाइम हो रहा है सम्वेर अराउंड 9 15 और अभी हम लोग यहां से निकलने के लिए रेडी हो चुके है और लेस्ट स्टार्ट दे जर्णी अग्याइन कल तो बहुती खराब वैदर था हुप सो आज अच्छा हो और बस सेफली पोच जाए पट्रोल के लिए ब्रेक लेना पड़ेगा चाड़ा गनपती वपा मोर्या हरार महादेव ओचरमात की जै प्लूटूथ कनेक्ट नहीं किया है ब्लूटूथ पेरिंग में डाल देंगे तो टेंशन इस नहीं मुंबाई 1162 किलोमीटर्स कामिंग मुंबाई बाट उसके लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा एक दिन और रुकना बड़ेगा अब मैं थोड़ा साइड में रुका देता हूँ क्यों कि शानी आ रहा है पिछे रहे गया वह ट्राफिक में तो यहां से हम लोग अपना राइ है लुटूथ भी डिसकनेक्ट हो गया फिर ट्राफिक में लोग इस तरीके से गाड़ी चलाते ना कि क्या बोलेगा अभी हम लोग इतना टाइम बाद आए है जैपूर के और जैपूर से निकलने में बहुत ज्यादा टाइम चला गया और मॉस्ट लेप बन आवर सो जो अभी हम लोग रुके थे हैं यहां पर होटल रादा रानी के यहां पर और यहां पर हम लोगों ने ओरड़र दिया है बहुत भुक लगा था तो खना खना स्टार्ट कर दिया यह है अलो मटर रूस्टेट पापड़ा वह सब्सक्राइब वह सब्सक्राइब अबहुत nike घेखा थू कैसे परेक मारा है तरह लोगोजने से एक्सेड़ाइन होता है में चल रहा था मेड में लेन पे अपना स्पीड पखड़ है और है अई के बड़े ट्रोफवाले ने मुझा लिए वद ऑब सडेनली में लेन पे डाल दिया हो कब सच चले रहा था सब्सक्राइब करें जितना हो सके उतना जोर से ब्रेक प्रेस कहने का पॉसिस किया कि एबीएज भी केके नुगा थाइंग बच गए नहीं तो उसको ठॉक देते हैं कि मुंभाइए नाइनेट नाओ तो गुड मैं सब्सक्राइब करेंगे तो आगे थोड़ा रुपते हम लोग तो आगे थोड़ा रुपते हम लोग अब लोगाने सचा की ब्रेट्फस्ट के जगह पे रंची कर लेते हैं और इतना जादा विंडों इस आ रहा है इतना विंड आ रहा है क्या बुलेगा रहा है और फिर निकलते हैं ताकि रास्ते में कोई की तरीके का दिखत नहीं हो और पीच में फिर जादा बाड़ा गैप नहीं लेना पड़े यह भी जादा बाड़ा गैप नहीं था संदर अरूंड 45 मिनिट्स इंक्लोडिंग जो खना बना के लिए और वह सब चेज के लिए खना का तेस्त अच्छा था बाट वहां पर कुछ अवेलेबल नहीं था वह एक दिखत वाला बाद था अब यहां से बता रहा है अंदाबाद 10 गंटा अंदाबागर अभी बारा बज़े है तो दस बज़े तक हम लोग अंदाबाद पहुचेंगे रहाँ को और वह भी कशा है कि कंटेन्यू अगर चला तो रहतो मेरा सिटिंग पोजिशन अभी एकदम से चेंज हो गया अलाइक का मैं अभी साइब यहां से पैटके चला रहा है मेरा लग मेने दाल दिया है अपने क्राश गाड के उपर दोनों बाजू से अगर आप लग देख रहा तो तो मैं सहारा हैं से कंपटेबल पेट के गाड़ी चला रहा था कि अधिर रकोड कर रहा है वह गया नो टेंशन आराम से चलते जाएंगे पहुच जाएंगे नो टेंशन आ रहा है दो सेकंड लेश्लो करके आया वीडियो बनाखे जाए समलोगों ने सोचा कि पिसले बार हम लोग उदेपूर से आये तो इस बार हम लोग दूसरा रूट एक लिए यह रस्ता देखते हैं कितना अच्छा है कितना खराब है तो ब्रस ब्रीज तो चड़ गए और यहां से कंटीनू हम लोग आगे जा रहे हैं अभी हम लोग उने पाली में छोटो सा ब्रेक लिया था रस्ता काफी अच्छा है यह बस यह चीज है कि यह थो लेन इधर दो लेन इधर हुतना ही आप लोग उपको थोड़े संबल का चलना पड़ेगा था जो श्राइन टीनलैंड वाला रसता नहीं है और पानी पिया प्यास लागा था अभी अबस यहां से नीकल रहा है नेक्स्ट आप रहने वाला है शीरो ही, शीरो ही यहां से दो बंटा दूर है, 117 किलमेटर्स, तो वहां तक कंटीनू कीचेंगे है, फिर से वापस वापस सोटा सा एक ब्रेक लेंगे, हमला पाथ बजे तक अलमस्ट वहां पर पोच जाएंगे, तो इसके बाथ शीरो ही से हो रहा है, यहां पर मेरे बाइक मैं एक्चले भी बता रहा था, लो फ्यू एल, टाइम हो रहा है, 416 और पेट्रोल यहीं से भरना पड़ेगा, अभी अपने पास और कोई अप्शन नहीं है, हाँ हाँ हाँ, सच में हालत हो गया पता है, पीछे बंका, बट सच में आप लो लोगो को बलू, सब इस रोड इस रिली गुड, अगर आप लोग यह रूट से आओगे, तो काफे अचा है, कुछ 15-20 किलो मेटर का टाइम बढ़ जाता है, डिस्टेंस बढ़ जाता है, बट टाइम बहुत फटा फटा निकलता है, इस पे एक दो जगह पे छोटे मोटे प तो फिर हम लोग पेट्रोल बढ़ देते हैं, दोनों भी बाइक में टैंक फूल, फिर आगे कंटीन्यू करते हैं, वसले हम लोग टाइम से बहुत ही आ गया है, शिरो यहां से कुछ सम्वेर अराउंड 26 किलो मेटर है, और इसके पहले से हम लोगों को टन लेना है, हाँ, ग मैं गिननेस, फोकेश दिखी नहीं रहा, और छोटा ही है, मुझे तो लगा तो 600 किलो मेटर जंबर हैगा, हाँ, वाँ, छोटू सा टनल, अब तक हम लोग ने जो भी टनल क्रॉस किया था, सब बड़े-बड़े था, आटल टनल, 9.8 something किलो मेटर, यह तो छोटा ही था, सब्सक्राइब करने वाले वहीं पर हम लोग मीचे से निकल जाएंगे, हाईवे से, मैं आप लोगो के लिए जलत दिखा रहा हूँ, ताकि आप लोग देख लोग माउंट आपू, और क्या मस तो मिट्टी का स्मेल आ रहा है, तो वहाँ पर बारिश हो रहा है, वाड़े हा से 80-85 किलमेटर्स था, यह रस्ता काफी अच्छा है, बाइक चलाने में मजा रहा है, यह स्टोड़ा सब तार्डनस फिल हो रहा है, क्योंकि यह सबसे, गोलते हैं ना स्ट्रेस्फूल रूट है, सबसे जाधा किलमेटर्स कवर करने रहते हैं, हमारे कुछ साड़े से सो के जाएंगे, जाइपूर से डारेक अमदाबाद, अगर जाइपूर से उदयपूर मार और उदयपूर से भी अमदाबाद जाओ, तो भी सेम ही होता है, तो वहां पर स्ट्रेज बढ़ जाता, अमदाबाद में रुकेंगे, फिर उसके बाद कल आगे का चन्नी कंटिन्यू ग आप लोगों को बदाता हूँ, अब बस यहां से अभी हम लोग निकल रहे है, रास्ते में शाद से अंदेरा हो जाएगा, और अमदाबाद पुस्ते पुस्ते हम लोगों को दस सारे दस बजेंगे, तो अभी फिलाल के लिए मेरा नेक पेन हो रहा था, तो मैंने गोप्रो निकाल के रख दिया है, बाकी यहां से रस्ता काफी अच्छा ही है, और बाकी का जो चीज रहेगा विश में में आप लोगों को अब्रेट करते रहूंगा, चलिए अभी निकलते हैं और कंटीन्यू करते हैं अपना जर्नी, अभी बज़ रहे हैं रात के पहुने बारा हम लोग यहां पहुंचे थे एक गंटा पहले अल्मोस्ट साड़े दिस के असपास फिर चेक-इन किया फिर बाई को पार किया फिर लगेज को सब निकाला वह बस उपर लिक्या है उसको बहुत जादा टाइम लग गया अभी ना को मिलते हैं कि अभी सोने का टाइम हो गया है भॉडी हालत थाइट हो गया है अभी हम लोग सोने जा रहा है एंड अर शीट फ इत for the vlog तो अगर आप लोगों के व्लोग पसंद हा रहेगा तो प्लीजु को फोल्गु तरीकर का डइ। अब लोगों को कोई भी तरीके का कर दो कर दो